Hello student, I am Sonam, welcome back to my YouTube channel Apna Vidyalay. आज के इस वीडियो में हम आप सभी को बताएंगे हिंदी पेपर में पद्यांश के प्रश्नों को कैसे हल करें। आप सभी के हिंदी के पेपर में, ठीक है, छह नंबर के सिर्फ पद्यांश के प्रश्न हल करने के लिए आते हैं, यानी पद्यांश के तीन क्वेश्चन दिए रहते हैं, पर क्वेश्चन दो दो नंबर के होते हैं, ठीक है, और तीन क्वेश्चन होता है और ये छह नंबर का पूरा होता है। यानी आप सभी को जो पद्यांश के तीन क्वेश्चन है, ठीक है, वो किस टाइप के आते हैं अभी हम आपको पेपर में हिंदी के दिखाएंगे, ठीक है, कैसे आते हैं। और आप सभी को देखिए यहाँ पे जो पद्यांश के तीन क्वेश्चन है, ठीक है, उसको आपको कैसे लिखना है, यानी टॉपर स्टूडेंट जो होते हैं वो पद्यांश के प्रश्नों को कैसे हल करते हैं, कैसे लिखना प्रारंभ करते हैं, जिससे एग्जामिनर उनको, ठीक है, बोर्ड एग्जाम की कॉपी चेक करने वाले टीचर उनको पूरे के पूरे फुल मार्क्स देते, पूरे के पूरे नंबर देते हैं, ठीक है। यानी पद्यांश के जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है संदर्भ, उसको आपको कैसे लिखना प्रारंभ करना है, जिससे आपको पूरे के पूरे जो है, यानी संदर्भ पहला क्वेश्चन रहेगा जिससे पूरे के पूरे दो नंबर आप सभी को मिले, ठीक है। और इसके बाद यानी आप सभी को पद्यांश में संदर्भ लिखने के लिए आता है, ठीक है, रेखांकित अंश की व्याख्या लिखने के लिए आता है और एक प्रश्न होता है, ठीक है। यानी ये तीन जो है टॉपिक, इसी से रिलेटेड तीन क्वेश्चन रहते हैं, आपको कैसे लिखना है और रेखांकित अंश की व्याख्या को आपको बनाकर कैसे लिखना है, ठीक है, कैसे आपको उसको बनाया जाता है और प्रश्न जो है उसको आपको कैसे उसी पद्यांश में ढूंढा जाता है, किस trick से, ये सभी tric हम आप सभी को इस वीडियो में बताने वाले हैं, ठीक है। अगर आप सभी लोग जैसे हम बताएंगे, अगर इस तरीके से अगर पद्यांश के तीनों क्वेश्चन का आंसर आप लोग लिखते हो, ठीक है, और जो ये तरीका हम आप सभी को इस वीडियो में बताने वाले, इससे कमजोर से कमजोर स्टूडेंट भी पद्यांश के तीनों प्रश्नों के उत्तर बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं। और अगर आप सभी लोग हमारे तरीके से, हमारे tric से, ठीक है, अगर आप लोग पद्यांश के तीनों क्वेश्चन के आंसर को लिखते हो तो आपको पूरे के पूरे छह नंबर एग्जामिनर देंगे, ठीक है, एक भी नंबर आप सभी का कहीं पर भी नहीं कटेगा। तो देखिए सबसे पहले कि आप सभी के पेपर में किस तरीके से आता है क्वेश्चन और आप सभी को, ठीक है, यानी कैसे लिखना है, कैसे आपको tric लगाना है। तो इस तरीके से यहाँ पे 22 नंबर पे क्वेश्चन है, निम्नलिखित पद्यांशों पे आधारित तीन प्रश्नों के उत्तर दीजिए, ठीक है, और ये छह नंबर का है। जैसे यहाँ पे दिया हुआ, अभिगत गति कछु कहत न आवे, ज्यों गूगे मीठे फल को रस अंतर्गत ही भावे, परम स्वाद सबकी सुनिरंतर अमित तोष उपजावे, मन बानी को अगम अगोचर सो जाने जो पावे, रूप रेख गुण जाति जुगति ताते सुर सगुन पद गावे, ठीक है। इस तरीके से क्या है दिया हुआ है पद्यांश, ठीक है, और दो दिए रहेंगे आपके पेपर में, अथवा करके रहता है, ठीक है, दोनों में से किसी एक को करना है। और देखिए इस तरीके से दिया है पद्यांश, इसके नीचे ये तीन क्वेश्चन है, ठीक है। पहले नंबर पे क्वेश्चन है कि उपर्युक्त पद्यांश का संदर्भ लिखना है, यानी आपको पहले क्वेश्चन में संदर्भ लिखना है, ठीक है। और संदर्भ को आपको संदर्भ में क्या लिखना है, तो इसमें पाठ का नाम और जो भी है यानी इसके रचयिता जो है कवि, उनका नाम लिखना है, ठीक है। अब आपको देखिए संदर्भ जो है कैसे लिखना है, टॉपर स्टूडेंट कैसे लिखते हैं जिससे उनको पूरे के पूरे दो नंबर मिल जाता है। सबसे पहले ये कॉपी रहा और यहाँ पे इस तरीके से ये पेन, ठीक है। आपको ये काला और नीला पेन चाहिए, ब्लैक और ब्लू और एक स्केल, ठीक है। इसके अलावा आपके पास एक स्केच होना चाहिए संदर्भ। तो यहाँ पे देखिए आपको इस तरीके से लाइनिंग कर लेना है ब्लैक स्केच से, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पे जो ये क्या है, सबसे पहले कि यहाँ पे हम पद्यांश के उत्तर को सॉल्व कर रहे हैं, तो आपको यहाँ पे ब्लैक पेन से लिख देना है पद्यांश उत्तर। तो यहाँ पे पद्यांश उत्तर लिखने के बाद अब यहाँ पे आपको जो भी नंबर है यानी 22 नंबर है, तो आपको प्रश्नोत्तर संख्या 22 लिख देना है, ठीक है, यहाँ पे। और 22 का पहला वाला हम कर रहे हैं, तो यहाँ पे प्रश्नोत्तर संख्या 22। तो इस तरीके से लिखने के बाद अब यहाँ पे देखिए सबसे पहले कि संकेत के रूप में यानी हिंट्स के रूप में आप सभी को क्या लिखना है, ये क्या है, पद्यांश को सॉल्व कर रहे हैं तो आपको लिखना है पद, ठीक है, पद हेडिंग डालकर अब आप सभी को क्या लिखना है, देखिए पद सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या करना है, इस साइड में आपको पद हेडिंग डालना है, ठीक है, यहाँ पे इस तरीके से पद हेडिंग डालने के बाद अब यहाँ पे देखिए आपको क्या लिखना है, इसमें आपको ये जो यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है, यहाँ पे जो पैसेज दिया हुआ है ये पद्यांश, इसके आगे के दो वर्ड डैश डैश करके आपको लास्ट के दो वर्ड को लिख देना है, ठीक है। जैसे अभिगत गति डैश डैश पद गावे, ठीक है। तो यहाँ पे आप सभी को क्या लिखना है, अभिगत गति डैश डैश पद गावे। तो आपको इस तरीके से पद, ठीक है, ऐसे लिख करके अविगत गति डैश डैश पद गावे लिख देना है, ठीक है। इससे एग्जामिनर को पहचान में आ जाता है कि यहाँ पे दो दिया था पद्यांश, तो आप लोग किसका आंसर लिखे हो, ठीक है। और इसके बाद देखिए इस क्वेश्चन में सबसे पहले संदर्भ है, पहला अ में, तो आपको अ लिख करके संदर्भ हेडिंग डालना है ब्लैक पेन। अब यहाँ पे देखिए आपको संदर्भ ऐसे हेडिंग डाल देना है, ठीक है। अब इसमें आपको लिखना क्या है, अब देखिए ये जो अभिगत गति कछु कहत न आवे, ठीक है, जो गूगे मीठे फल को रस अंतर्गत ही भावे, ये जो यहाँ पे दिया है पद्यांश, ठीक है, ये जो है पद शीर्षक के सुरसागर से लिया गया है, ठीक है। और इसके जो कवि है यानी इसके जो रचयिता है वो कवि सूरदास जी हैं। तो आप सभी को क्या करना है, यानी कि आपको संदर्भ में उसी कवि का नाम और आपको पाठ का नाम लिखना होता है, शीर्षक का नाम। तो अब आपको देखिए लिखना कैसे है, यानी किस तरीके से एक टॉपर स्टूडेंट लिखते हैं संदर्भ को, जिससे पूरे के पूरे आपको दो नंबर मिलेंगे, एक भी नंबर आपका नहीं कटेगा, ठीक है। तो आपको देखिए स्टार्ट कैसे करना है, सबसे पहले सबसे पहले कि ये क्या है, पद्यांश है, तो आपको स्टार्ट करना है प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक, प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक, और इसके बाद ये हिंदी से लिया गया, हिंदी किताब से, ठीक है। तो आपको हिंदी ब्लैक पेन से और कामा के अंदर ऐसे लिखना है हिंदी, ठीक है। इसके बाद आपको लिखना है यहाँ से काव्य खंड, या आप लोग पद खंड भी लिख सकते हो, ठीक है, आप लोग दोनों लिख सकते हो। ये पद्यांश है तो आप लोग पद खंड भी लिख सकते हो, और इसको काव्य भी कहा जाता है तो आप लोग काव्य खंड भी लिख सकते हो, यानी हिंदी, ठीक है, काव्य खंड में संकलित, हिंदी काव्य खंड में संकलित, ठीक है। इसके बाद जो भी पाठ है तो ये पाठ जो है ये पद से लिया गया, तो आपको यहाँ पे पद लिखना है और इसको आपको ऐसे कामा के अंदर लिखना है, ठीक है। पद, और ये पद से लिया गया यानी पद शीर्षक के सूर सागर से लिया गया है, ठीक है। तो आपको लिखना है पद शीर्षक या पद पाठ के, ठीक है। तो काव्य खंड में संकलित पद शीर्षक के सूरसागर, ठीक है, नामक पाठ से लिया गया है या सूरसागर से लिया गया है, सूरसागर से लिया गया है, ठीक है। और इसके रचयिता सूरदास जी हैं, और आपको सूरदास जी को ब्लैक पेन से कामा के अंदर लिखना है, ठीक है। कि आपको इसी तरीके से पूरा संदर्भ लिखना है, ठीक है। कैसे लिखना है, प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी काव्यखंड या पदखंड में संकलित, ठीक है, पद शीर्षक के सूरसागर से लिया गया है, इसके रचयिता सूरदास जी हैं, ठीक है। ऐसे आप सभी को लिखना है। अगर आप सभी को ये नहीं पता है कि हाँ ये सूरसागर से लिया गया है, ठीक है, तो सिर्फ आपको इस तरीके से लिख देना है कि काव्य खंड में संकलित, ठीक है, पद नामक पाठ से लिया गया है, इसके रचयिता सूरदास जी, ठीक है। ऐसे भी आप लोग लिख सकते हो। और ये जो है ये सबसे बेस्ट तरीका है, यानी आपको प, ये जो पद है, ठीक है, ये सिर्फ शीर्षक के रूप में है, बाकी जो लिया गया है ये सभी सूरदास के जो भी पंक्तियां हैं, ठीक है, ये सूरसागर से ही लिया गया है, तो इसलिए आपको इस तरीके से लिखना है, ठीक है। अगर आप लोग इस तरीके से संदर्भ लिखते हो तो आपको पूरे के पूरे दो नंबर मिलेंगे, एक भी नंबर आपके नहीं कटेंगे, ठीक है। और अगर ये तरीका आपको पता है तो इसी तरीका को देखकर एग्जामिनर आपके हिंदी के पेपर के जितने भी क्वेश्चन आप लोग लिखे हो आंसर, ठीक है, सभी में अच्छे नंबर देते चले जाएंगे।
इस तरीका को देखकर वो जान जाएंगे कि आप लोग एक अच्छे लेवल के स्टूडेंट हो, ठीक है, और टॉपर स्टूडेंट हो, इसलिए आप लोग इस तरीके से लिखे हो। तो आपको ऐसे लिखना है। इसके बाद देखिए इसमें एक क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए, ठीक है, और क्वेश्चन नंबर ये ब है। तो सबसे पहले कि आपको देखिए रेखांकित अंश की व्याख्या हेडिंग डालना है, ठीक है, और इसमें आप सभी को देखिए क्या रेखांकित अंश की व्याख्या का मतलब किसका आपको व्याख्या करना है, ठीक है। तो आप सभी को सबसे पहले कि हेडिंग डाल देना है, उसके बाद हम आप सभी को बताएंगे किसका इसमें आपको व्याख्या करना है, ठीक है। तो आपको यानी एक से दो लाइन आप लोग ऐसे गैप देकर यहाँ पे आप सभी लोग, ठीक है, यहाँ पे आप लोग जो भी क्वेश्चन है ब, तो आप लोग यहाँ पे ब लिखेंगे और यहाँ पे हेडिंग रहेगा रेखांकित अंश की व्याख्या। तो इस तरीके से आपको क्वेश्चन यहाँ पे ब रेखांकित अंश की व्याख्या हेडिंग डालना है, ठीक है, और आपको इसमें क्या व्याख्या करना है, किसका व्याख्या करना है, ठीक है। रेखांकित अंश का मतलब क्या होता है, अब देखिए रेखांकित अंश का मतलब होता है कि सिर्फ आपको उसी लाइन की व्याख्या करनी है जिसके नीचे ये ब्लैक वाली लाइन है, ठीक है, अंडरलाइन है। तो इस यानी अभिगत से लेकर के भावे, सिर्फ आपको ये दो लाइन का ही व्याख्या करना है, बाकी आपको जो ये नेक्स्ट है तीन लाइन इसका व्याख्या नहीं करना है, ठीक है, सिर्फ आपको इतने का व्याख्या करना है। अब देखिए आप सभी को व्याख्या कैसे करना है, यानी जो चीजें यहाँ पे है दो लाइन में लिखा उसी के बारे में सिर्फ आपको थोड़ी सी अपने शब्दों में नए वर्ड के साथ लिखना स्टार्ट करना है, ठीक है, यानी बनाकर आप लोग लिखना स्टार्ट कीजिए। तो देखिए सबसे पहले आप सभी को यानी इसके बारे में पता होना चाहिए, ठीक है। जैसे यहाँ पे ज्यों गूगे मीठे फल को रस अंतर्गति भावे, ये लाइन से ये स्पष्ट होता है कि यहाँ पे क्या है कि एक निराकार ब्रह्म है, ठीक है, उसका जो सत्ता है उसको अज्ञात माना गया है, ठीक है, यानी उसकी शक्ति उसके बारे में बिल्कुल अज्ञात है, किसी को कुछ पता नहीं है, ठीक है। और जिस यानी अगर ऐसे जो ब्रह्म होते हैं, ठीक है, यानी ऐसे निराकार ब्रह्म की जो सत्ता अज्ञात होती है, यानी उसको शब्दों से उसका वर्णन नहीं किया जा सकता, ठीक है। जब उसके बारे में कोई जानेगा नहीं, उसकी शक्ति के बारे में कुछ नहीं जानेगा, तो उसको कैसे लोग उसके बारे में वर्णन कर सकते, नहीं ना कर सकते। तो वही यहाँ पे कहा गया है, ठीक है, यानी जिस प्रकार जैसे कोई गूंगा व्यक्ति है, ठीक है, जैसे यहाँ पे कहा गया ना ज्यों गूंगे मीठे फल को, तो यानी कि जैसे कोई गूंगा व्यक्ति है, अगर उस गूंगे व्यक्ति को आप चाहे जितना भी स्वादिष्ट चीजें क्यों ना खिला दो, ठीक है, अच्छी अच्छी स्वादिष्ट मिठाइयाँ, स्वादिष्ट फूड, ठीक है, या स्वादिष्ट आप सभी लोग उनको फल खिला सकते हो, लेकिन अगर वो कोई भी चीज वो खाएंगे, ठीक है, तो अगर आप लोग उनसे पूछोगे कि ये जो चीजें आप तुमने खाया इसका स्वाद कैसा था, ठीक है, तो वो कभी भी उसको बोलकर स्पष्ट नहीं कर सकता कि हाँ ये बहुत अच्छा लगा मुझे, ठीक है, या इसका स्वाद बहुत अच्छा था। वो कभी भी ऐसे नहीं कर सकता क्योंकि वो बोल ही नहीं पाएगा, वो गूंगा व्यक्ति है। तो इसलिए यानी जिस प्रकार ये गूंगा व्यक्ति, ठीक है, अपने शब्दों को, ठीक है, यानी अपने शब्दों जो भी चीजें हैं उसको कहना है उसको वो वाणी से व्यक्त नहीं कर सकता, उसी प्रकार ये निराकार जो ब्रह्म है उनका भी सत्ता जो है, ठीक है, अज्ञात है, उनको भी वाणी से व्यक्त नहीं किया जा सकता। तो इस तरीके से हेडिंग लिखने के बाद आपको लिखना है निराकार ब्रह्म की सत्ता जो है अज्ञात है, ठीक है, शब्दों में उसका वर्णन नहीं किया जा सकता। जिस प्रकार गूंगा व्यक्ति मीठे फल के रस को भीतर ही भीतर यानी अंदर ही अंदर प्राप्त करता है, ठीक है, उसे फल का रस तो मिलता है और उसे परम संतोष भी मिलता है, यानी उसे उस चीज को खाने में बहुत ही आनंद मिलता है, उसे परम संतोष भी मिलता है, किंतु वाणी से वो इसे व्यक्त नहीं कर सकता कि वो चीजें कितनी स्वादिष्ट थी, ठीक है। इसी प्रकार जो है ये निराकार ब्रह्म की सत्ता भी है, ठीक है, ये बिल्कुल अज्ञात है। तो यही चीजें आप सभी को लिखना है और इसी तरीके से व्याख्या करना है। बहुत ही सरल तरीका है, आप लोग इसको एक बार समझ जाओगे तो बिल्कुल आप लोग को ये याद हो जाएगा, ठीक है। और इसी तरीके से सिर्फ इतना ही लाइन लिखना है, ये नहीं कि ये आपको ये जो रेखांकित अंश की व्याख्या है इसको आप लोगों ने एक डेढ़ पेज में लिखने लगे, ठीक है, आपको ऐसा नहीं करना है। ये दो नंबर का है इसलिए आपको सिर्फ तीन से चार लाइन ही लिखना है, यानी इस तरीके से जितना हमने लिखा उस उतना ही लिखना है। अगर आप लोग ऐसे लिखते हो तो पूरे नंबर आपको मिल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसके बाद देखिए इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन है अगम अगोचर से क्या तात्पर्य है, ठीक है, स्पष्ट कीजिए। आपको इसमें क्या शब्द ढूंढना है, यानी इसमें जो है अगम अगोचर ये चीजों को आपको किसमें ढूंढना है, ये जो यहाँ पे दिया है पद्यांश इसमें आपको ढूंढना है, ठीक है, कहाँ पे ये है और उसी जगह जहाँ पे रहेंगे उसी हिसाब से आपको आंसर बनाना है। तो यहाँ पे देखिए अगम अगोचर जो है ये यहाँ पे है अगम अगोचर सो जाने जो पावे, ठीक है, यानी मन वाणी को अगम अगोचर। अब इसका अगम अगोचर का क्या मतलब है कि अगम अगोचर का मतलब है कि मन वाणी, यानी उसको मन से वाणी से व्यक्त नहीं किया जा सकता, ठीक है, वो क्या है, निराकार ब्रह्म, ठीक है। यानी आप सभी को इसको लिखना कैसे, देखिए आप सभी को लिखना है अगम अगोचर से तात्पर्य है कि निराकार ब्रह्म को वाणी से व्यक्त करना कठिन है क्योंकि वह ब्रह्म इंद्रियों की पहुंच से बाहर है, ठीक है। वही यहाँ पे कहा गया है वन वाणी को अगम अगोचर सो जाने जो पावे, ठीक है। तो इस तरीके से आप सभी को क्या करना है, पूरी की तो आप सभी को पूरा इसी तरीके से संदर्भ के तीनों क्वेश्चन का आंसर आप सभी को इसी तरीके से लिखना है, ठीक है। और अगर आप लोग इस तरीके से लिखते हो तो आपको पूरे के पूरे कितने नंबर मिलेंगे, छह नंबर मिलेंगे, ठीक है। एक भी नंबर आप सभी का कहीं पर भी नहीं कटेगा। तो आप सभी लोग इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों में जरूर शेयर कीजिए। आपको और आप सभी हमारे प्यारे स्टूडेंट को नए वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं, ठीक है। हैप्पी न्यू ईयर 2024।
आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आए तो एक बड़ा सा लाइक कर दे, चैनल पे नए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दे। Thanks, all the very best, bye bye.